इस वीडियो में अनुपात और समानुपात के हम क्वेश्चंस की ट्रिक्स जानेंगे और ट्रिक से सारे क्वेश्चंस करेंगे मैथ के। तो अगर किसी भी कंपटीशन एग्जाम में आपके सामने अनुपात समानुपात के अगर इस टाइप के क्वेश्चंस मिलते हैं तो आप सेकंडों में उसका आंसर आराम से लगा सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक कीजिएगा। सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में दोस्तों जो मैथ आती है उसके रिगार्डिंग ये क्वेश्चंस होने वाले हैं, वीडियोस मेरी होने वाली है दोस्तों। शुरू करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, सोनी, मोनी और टोनी को चौबीस सौ रुपये तीन अनुपात पाँच तीन दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में बांटे गए। सबसे अधिक धन किसको मिला और कितना मिला ये बताना है। तो सबसे अधिक धन की बात आती है तो अनुपात में जिसका अनुपात सबसे ज्यादा होता है तो ये बात याद रखिएगा सबसे ज्यादा धन उसी को मिलने वाला है, यानी कि लास्ट वाला सबसे ज्यादा वाला है, तो टोनी को तो सबसे ज्यादा धन मिलना तय है। और किस तरीके से इसको कैलकुलेट करेंगे तो ऊपर तो लिखेंगे ये वाला लास्ट वाला जो अनुपात में दे रखा है उसमें जो सबसे ज्यादा वाला है वो सबसे ऊपर, और इसके बटे में आएगा इनका टोटल यानी कि टेन। दो को तीन को और पांच को अगर आप प्लस करेंगे तो टेन आएगा और मल्टीप्लाई में आ जाएगा टोटल अमाउंट जो अमाउंट आपके सामने दिया रखा है। ठीक, इस दस से इसको काटोगे तो कितनी बार डिवाइडेड हो जाएगा, देखिएगा दो सौ चालीस बार डिवाइडेड हो जाएगा। अब दो सौ चालीस की मल्टीप्लाई कर देंगे हम पाँच के साथ, दो सौ चालीस की और पाँच की अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा आपका लगभग बारह सौ। ठीक है, पाँच जीरो जीरो पाँच चौक बीस, दो पाँच दो दस, ठीक है, बारह सौ आपका सामने आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से आसानी से आप सवाल आराम से कर लेंगे। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखते हैं, कुछ इस तरीके से है। ए बी सी में पैंतीस सौ रुपये को इस प्रकार बांटना है कि ए और बी का अनुपात पाँच अनुपात चार का रहे, वी और सी का अनुपात तीन अनुपात दो का रहे, तो वी को कितना अमाउंट मिला ये बताना है। तो आपको सबसे पहले ए अनुपात वी अनुपात सी निकालना है, ए अनुपात बी अनुपात सी। इसको किस तरीके से निकालेंगे देखिएगा, ए और बी में अनुपात दे रखा है पाँच अनुपात चार का, बी और सी में दे रखा है दोस्तों तीन अनुपात दो का। तो सबसे पहले ये अनुपात आपस में आप बराबर कर लेंगे, मतलब इधर तीन से गुणा करेंगे और इधर चार से गुणा करेंगे। पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा ये, चार तिया बारह हो जाएगा ये, और इधर हो जाएगा चार दूनी आठ। तो तीनों में अनुपात आ जाता है पंद्रह बारह और आठ का। बताना किसका है, बी वाले का बताना है। तो वी की जो वैल्यू है हमारी बारह है, तो बारह तो लिखेंगे आप ऊपर और बटे में लिखेंगे इनको जोड़ करके, जोड़ करके कितना आएगा थर्टी फाइव, कितना पैंतीस आ जाएगा, क्योंकि बारह और आठ बीस, बीस और पंद्रह हो जाता है दोस्तों पैंतीस, और मल्टीप्लाई में कर देंगे वो अमाउंट जो अमाउंट आपका दे रखा है पैंतीस सौ, तो यहाँ हो जाएगा आपका पैंतीस सौ। अब पैंतीस सौ की और पैंतीस की अगर डिवाइडेशन करोगे तो कितना आएगा यहाँ पर सौ। अब सौ का और बारह का क्या कर देंगे हम, सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे। सौ और बारह की अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा आपका बारह सौ। इस तरीके से आप इसको सोल्व कर सकते हैं, मतलब बी का जो अमाउंट होगा वो बारह सौ रुपये आपका मिलने वाला है। इस तरीके से आप सारे अनुपात और समानुपात के क्वेश्चन आप कर ले जाएंगे। नेक्स्ट देखिएगा, दो हजार रुपये पी क्यू आर को इस प्रकार बांटिए कि पी को क्यू का दुगना मिले, पी को क्यू का दुगना मिले, इसका मतलब सीधी सीधी बात है कि पी को दो मिले और क्यू को कितना मिले, एक मिले। क्यू को आर का आधा मिले, क्यू को आर का आधा यानी कि क्यू और आर का अगर मैं अनुपात देखूं क्यू और आर का, तो यानी कि इसको एक मिले तो आर को कितना मिल जाए दोस्तों, दो मिल जाए। तो अगर इनका आपको अनुपात बताना तो देखिएगा ये दोनों ही वैल्यू एक जैसी है, इसकी इधर एक से गुणा करेंगे इधर एक से गुणा करेंगे कि दो अनुपात एक अनुपात दो का अनुपात सामने निकल के आ जाएगा। ठीक है, <clears throat> इस तरीके से इसको डिवाइडेड करना है।
तो दो को इस प्रकार बांटिए, किस प्रकार बांटना है आपको दोस्तों, दो अनुपात एक अनुपात दो में बांटना है। अब जिसका भी हिस्सा आपको निकालना है वो आप निकाल सकते हो। आंसर में दोस्तों इन्होंने अनुपात ही बूझा होगा, अगर किसी एक का बूझ लेता, आर को इस प्रकार बांटिए, मतलब इसमें केवल तीन भागों में बांटना है। अब इस प्रकार बांटना है तो इसके इस अनुपात में हम बांट देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोई धनराशि पी क्यू आर में इतने के अनुपात में बांटना है, तीन, पांच और सात के अनुपात में बांटना है। यदि क्यू का भाग 150 हो तो पी और आर के भाग में अंतर भी ज्ञात कीजिए। इसके अनुपात उन्होंने दे रखा है और अनुपात में भी किसकी वैल्यू दे रखी है, क्यू की। क्यू की मतलब बीच वाले की वैल्यू दे रखी है। अब बीच वाली है पांच, यानी कि इसको मानेंगे पांच एक्स बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, पंद्रह सौ हो जाएगा। तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ को आप कितने से डिवाइडेड कर दोगे, पांच से डिवाइडेड कर दोगे पंद्रह सौ को, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर तीन सौ आ जाएगा। यानी कि जो एक्स की वैल्यू आ रही है सामने, एक यूनिट की वैल्यू आ रही है, वो आ रही है तीन सौ रुपये। अब पी और आर का, पी यानी कि फर्स्ट वाले का और लास्ट वाले का अंतर निकालना है। फर्स्ट वाले का और लास्ट वाले का अंतर अगर आप देखोगे, सात में से तीन को घटाना है हमें, तो कितना आएगा दोस्तों, दो एक्स। और एक्स की वैल्यू हमने अभी निकाली है एक यूनिट की कितनी है, तीन सौ रुपये। तो दो की हम तीन सौ की क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, और दो की और तीन सौ की अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर आता है आपके सामने छह सौ। तो इस तरीके से पी और आर के भाग का जो अंतर होगा वो अंतर आपके सामने आएगा सीधा सीधा छह सौ। इस टाइप से ये क्वेश्चंस बड़े आसानी से कर लेते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों। कंपटीशंस लेवल में काफी आसान तरीके से इन सवालों को हम कर लेंगे। नेक्स्ट है दो हजार तीस ए बी सी में इस प्रकार बांटना है कि उनके भागों में क्रम से पंद्रह, दस और पांच घटा देने पर आठ, सात और पांच का अनुपात हमें प्राप्त हो जाए। यानी कि ए, बी और सी, ए में से पंद्रह घटानी है, बी में से दस घटाने हैं, सी में से पांच घटाने हैं। अगर ऐसा घटा देंगे तो आठ अनुपात सात अनुपात पांच का अनुपात बन जाएगा। तो सबसे पहले ये जो ऊपर वाली वैल्यूज दे रखी है इनका टोटल मान लीजिएगा। तो इनका टोटल अगर आप करते हैं तो टोटल आएगा तीस। तो जो तीस टोटल आ रहा है, इस तीस को क्या करेंगे, दो हज़ार तीस में से आप घटा देंगे। दो हज़ार तीस में से इसको क्या घटेंगे करेंगे दोस्तों, घटाएंगे। समझ में आ रही है बात? तो जितना घटाना है वो घटा दिया टोटल। अब इसके बाद में क्या कह रहा है, सीधा सीधा यहाँ पर आठ, सात और पांच, आठ, सात और पांच इनका अनुपात दे रखा है, तो इनको टोटल करके इसके बटे में लिख देंगे। किसको, आठ प्लस सात प्लस पांच को, तब एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी। तो अगर आप घटा रहे हैं तो ये बचेगा दो हजार, कितना बचेगा दोस्तों, दो हजार बटे में कितना हो जाएगा ये बीस। अगर इससे इसको काट रहे होंगे तो सौ आएगा। कितना आएगा दोस्तों, सिंपली सौ आने वाला है, ठीक है, क्योंकि सात पांच बारह और आठ बीस, ठीक है। कितना आ जाएगा दोस्तों, सौ आ जाएगा। अब आपको वैल्यू बतानी है, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आठ, आठ की अगर सौ में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ सौ, सात सौ और पांच सौ। लेकिन दोस्तों अभी इसमें आपको ये वैल्यू और जोड़नी है जो हमने घटाई वाली थी, यानी कि इसमें पंद्रह प्लस करने हैं, इसमें हमें दस प्लस करने हैं और इसमें हमें पांच प्लस करने हैं, जो फाइनल वैल्यू आएगी ये आएगी आठ सौ पंद्रह, एक आएगी सात सौ दस और तीसरी आएगी लास्ट वाली आपके सामने पाँच सौ पाँच। यानी कि दो हज़ार तीस को अगर आप डिवाइडेड करोगे तो इस तरीके से आपको तीन अलग अलग पार्टों में डिवाइड करना पड़ेगा। बड़े आराम से ये क्वेश्चंस हो जाते हैं।
नेक्स्ट देखेंगे एक और इसी टाइप का क्वेश्चन है, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है। दोस्तों मैथ की ये क्लासेस अगर आपके समझ में आती हैं दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आपको मैथ के किस टॉपिक पर क्लास चाहिए कमेंट्स कीजिएगा। राम, श्याम और मोहन के बीच 1228 बा-, बांटे गए, यानी कि 1228 को तीन जगह बांटना है, राम में, श्याम में और मोहन में, और 4 8 16 घटाने हैं। इसमें से 4 8 और 16, तो जितने घटाने हैं तो सबसे पहले वो जोड़ लीजिएगा। तो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, ये 28 आ जाएगा। अब क्या करना है, तो ये कितने के अनुपात में हो जाते हैं, एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में हो जाते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पर जो 1228 दे रखा है उसमें से आप क्या करेंगे, 28 को माइनस करेंगे और बटे में क्या लिखेंगे, इनका टोटल जो अनुपात दे रखा है अनुपात हो जाएगा 6। 1228 में से 28 घटाएंगे तो कितना आएगा, 1200 बटे छः, छः से इसको काटोगे तो कितना आएगा, छः दूनी बारह, दो सौ आ जाएगा। यानी कि एक यूनिट की जो वैल्यू आ गई वो 200 आ गई। तो अगर आप इसमें यूनिट निकालोगे, इसमें गुणा करते हो तो आ जाएगा 200 ही, इसमें 200 की गुणा करेंगे तो आ जाएगा दोस्तों 400, और इसमें अगर 200 की गुणा करेंगे तो आ जाएगा 600। लेकिन अभी ये फाइनल वैल्यू नहीं होगी, उस फाइनल वैल्यू में जो आपने शुरू में घटाया था वो वैल्यू जोड़नी पड़ेगी। पहले में 4 जोड़नी पड़ेगी, दूसरे में 8 और तीसरे में 16। इस तरीके से जो फाइनल वैल्यू आएगी, फाइनल टच वैल्यू आएगी निकल करके, वो आएगी देखिएगा यहाँ पर 204, यहाँ पर निकल के आएगी 408 और यहाँ पर निकल के आएगी 616। इस तरीके से इन सवालों को आप आराम से कर सकते हैं दोस्तों। तो अगर वीडियोस अगर आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियोस को लाइक कीजिएगा। मैथ की तैयारी के लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं।